हलो फ्रेंद्स आप देख रहे हैं बॉल्वूर्ड हैटलाइन्स और मैं शिवानी मिश्राज बात कने वाले हूँ टीना दता के बारे में रही जहां उन्हें अपने रिष्टे को कंटीनुई रखने के लिए मिन्नते मागनी पड़ी थी वैल आपको बता दे कि और तो और उन्हें काफी सारी तकलीफों को भी फेस करना पड़ा था टीना का यह पैनफुल एक्सविदेंस काफी डराऊना रहा टीना दत्ता जिनने उ एक शक्स को पांस सालों तक डेट कर रही थी हाला कि यह शक्स इंडस्टी का नहीं था और इनका यह रिष्टा उन्होंने 2015 में खत्म भी कर दिया वैसे पब्लिक प्लैटफॉर्म पर अपनी अब्यूसिव रिलेशन्शिप के बारे में बात करने के लिए बहुत हिम्मत की जरूरत परती है और टीना ने इन सारी चीजों पर बात करके यह तो साबित कर दिया है कि वो एक स्ट्रॉंग लीडी हैं साथे साथ हो काफी जादा हिम्मत वाली हैं अपनी पास रिलेशन्शिप के बारे में उन्होंने बात करते हुए कहा कि वो दोनों एक कावन फ्रेंड के थ्रू मिले थे और फिर उनकी दोस्य और भी जादा गहरी हुई और एक ने मुकाम पर चली गई पर फिर एक ऐसा भी मौका आया जहांपन उन्हें वर्बल और फिजिकल टॉर्चर का सामना करना पड़ा था आपके बता दे क्योंकि उनका देन पार्टनर एक्स्रीमली ज पार हो चकी है और अब वो इस रिष्टे को नहीं कंटीन्यू करना चाहती है फिर उन्होंने लिया अपने जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला और उस रिष्टे का उस चैप्टर को क्लोस कर दिया जिसके बाद अब टीना का अपनी लाइफ को लेका नजरिया पूरी तरह से पदल चुका है तीना ने कहा कि अब वो शादी करना चाहती है और जिंदगी में एक नई शुरुआत करना चाहती है लेकिन जब उन से उनके बारे में पूछा गया कि अपनी लाइफ पार्टनर को वो किस रूप में देखना चाहती है तो इस सवाल पर टीना ने काफी एक अनुखा जवाब दिया उन्होंने कहा कि वो कोई नौ इनडस्ट्री परसन हो कियों कि अकसर दोनों चप इनडस्ट्री से हो तो काफी सारी कॉम्प्लीकेशन होती है और मिसंदर्सटाइंश भी करिट हो जाती है जिसका वो सामनार नहीं करना चाहती है वो इन सारे फ्रेस क पर हमें कमेंस के जरीह जरूर बता हैं और ऐसा ही बॉलिवर टेलिविजे से जुड़ी सारी चटपटी खबरों के लिए मारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें